हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम business communication skill enhancement course का previous year paper, important questions और एग्जामिनेशन पैटर्न सभी कुछ डिस्कस करने वाले हैं। ये सब्जेक्ट बहुत से स्टूडेंट के पास सेमेस्टर थ्री में होगा, सेमेस्टर टू, वन, फोर किसी भी सेमेस्टर में ये सब्जेक्ट हो सकता है। आप देख लो इस वीडियो के शुरू में कि सिलेबस आपका सेम है, तो क्या आपका पैटर्न आ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं, PYQ भी हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहली चीज़ हम इसका सिलेबस ही देख लेते हैं, सो that आप ये समझ सको कि आपको इस वीडियो को कंटिन्यू करना है या नहीं। इस सिलेबस के अंदर, इस सब्जेक्ट के अंदर टोटल पाँच यूनिट्स रहेंगी दोस्तों आपकी। ये आपका बेसिकली इसका थोड़ा सा ओवरव्यू समझ लो पहले। देखिए दोस्तों, एक होता है कम्युनिकेशन, नॉर्मल बातचीत आप अपने फ्रेंड से करते हो, आप अपने फैमिली मेम्बर से करते हो, या आप कहीं पर भी इंटरेक्ट कर रहे हो, ठीक है, उनसे नॉर्मल बातचीत आप करते हो, आप अपनी बात उनके सामने रख रहे हो, फिर उनकी बात सुन रहे हो। बेसिकली ये जो प्रोसेस होता है कम्युनिकेशन के थ्रू होता है। अब इस सब्जेक्ट का नाम है बिजनेस कम्युनिकेशन। बिजनेस कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि बिजनेस की फील्ड में किस तरीके से कम्युनिकेशन करी जाती है, किस तरीके से अपनी बात, अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय हो या कोई भी आप डील कर रहे हो किसी कंपनी के साथ, एक ऑर्गेनाइजेशन दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, तो वहाँ के, वहाँ पर जो कम्युनिकेशन होता है उसके क्या-क्या रूल्स हो सकते हैं, उसकी क्या-क्या गाइडलाइंस हो सकती हैं, बेसिकली वही सब चीज़ें आपको इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़नी है। अब आपका सिलेबस जो आप देख रहे हो, पहली यूनिट आपकी है introduction to essential of business communication. ये पूरी यूनिट आपकी थ्योरी बेस्ड यूनिट है। इसमें कम्युनिकेशन के बारे में आपको ओवरव्यू दिया जाएगा, कम्युनिकेशन क्या होता है, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन आपको पढ़ाया जाएगा, और इसके अलावा कम्युनिकेशन के बैरियर्स क्या-क्या हो सकते हैं और इसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हो। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन के अंदर बेसिकली आप दो तरह की कम्युनिकेशन पढ़ोगे, एक आता है वर्बल कम्युनिकेशन और एक होगा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। अब इन दोनों के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे टाइप्स होते हैं नॉन वर्बल के अंदर भी। बॉडी लैंग्वेज आप जिसे बोल सकते हो, काइनेटिक्स आप जिसे बोल सकते हो, साइन लैंग्वेज आप जिसे बोल सकते हो, प्रॉक्सिमिक्स आप जिसे बोल सकते हो। तो बहुत से टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज होंगी इसके अंदर। तो यूनिट वन के अंदर वही सब चीज़ें सारी कवर होंगी और यूनिट वन के अंदर से आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन डायरेक्टली बनेगा। या तो ये आ सकता है कम्युनिकेशन का प्रोसेस समझा दो, या टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, या फिर सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन, ये सब चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। अभी मैं क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा, उसका थोड़ा सा इंतजार कीजिए आप लोग। दूसरी यूनिट आपकी है इफेक्टिव राइटिंग। अब इस आपके सिलेबस के अंदर इफेक्टिव राइटिंग का मतलब ये है कि आप जो लोग होते हैं उनको बोलना तो आता है, लिखना भी आता है, लेकिन एक्चुअली जब कम्युनिकेट करने की बारी आती है वो लैक कर जाते हैं। और लैक करने का रीज़न ये होता है कि उन्हें सेंटेंस बनाना ही नहीं आता, उन्हें पैराग्राफ बनाना ही नहीं आता। तो ये इस वाली यूनिट में बेसिकली आपको क्या करना है, सेंटेंस बनाने की गाइडलाइंस और पैराग्राफ बनाने की गाइडलाइंस आपको डिटेल में पढ़ाई जाएंगी। इसमें एक इंपॉर्टेंट टूल होता है आपका बिब्लियोग्राफी, वो क्या होता है रिसर्च टूल के अंदर, ठीक है। आप देखते हो कि आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, नीचे कुछ लिखा होता है कि ये सब्जेक्ट में जो भी मटेरियल है वो यहाँ से लिया गया है, रेफरेंस लिया गया है। तो रेफरेंस का मतलब क्या होता है, बिब्लियोग्राफी का मतलब क्या होता है, वो सब चीज़ें आपको इस यूनिट के अंदर पढ़नी है। और इस यूनिट्स में से भी most likely theory based question ही आएंगे। थोड़ा सा ये भी हो सकता है कि न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाए, वो किस तरह से आए वो अभी थोड़ी देर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। इसके बाद आपका यूनिट थ्री है राइटिंग बिजनेस रिपोर्ट। अब ये आपका नाम से ही पता चल रहा है भाई बिजनेस रिपोर्ट किस तरह से लिखी जा सकती है। आपको डायरेक्टली वो क्वेश्चन इस यूनिट में से पूछा जा सकता है कि कोई भी टॉपिक दे दिया जाए कि इस टॉपिक के ऊपर आपसे रिपोर्ट मांगी गई है तो पूरा रिपोर्ट आप लोग लिखिए।
या फिर इस यूनिट में थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। थ्योरी बेस्ड का मतलब मेरा ये है कि एक्चुअल में क्वेश्चन ये आ सकता है कि एक अच्छी रिपोर्ट लिखने के लिए क्या क्या प्रिंसिपल्स होनी चाहिए, क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, वो थ्योरी में आपको लिखने को पूछ लिया जाए। एक तो एक तो मैंने प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन बता दिया कि एक्चुअल में रिपोर्ट लिखने को आ जाए, और उस प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन को करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि एक अच्छी रिपोर्ट की क्वालिटी क्या है, तो वो क्वालिटी भी आपकी एज थ्योरी क्वेश्चन पूछी जा सकती है इस यूनिट में से। इसके बाद आपका है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंस और ई कॉरेस्पॉन्डेंस। इसमें बेसिकली ईमेल के थ्रू आप बिजनेस करते हो, वो सब चीज़ें इसमें बताई जाएंगी। और लास्ट वाली यूनिट आपकी होगी spoken English and oral communication, ठीक है। ओरल कम्युनिकेशन के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, प्रेजेंटेशन वगैरह किस तरह से प्रेजेंटेशन देते हैं, उसके स्टेप्स कौन कौन से होते हैं, उसमें क्या क्या गाइडलाइंस आपके पास होनी चाहिए। और इस वाली यूनिट में से ये आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी बन सकता है। ऑलराइट, कम्युनिकेशन की अलग अलग स्किल्स होती हैं, लाइक नेगोशिएशन स्किल्स, यानी कि आप देख रहे हो अभी मम्मी के साथ बाजार निकल जाओ मार्केट, वो जिस तरह से नेगोशिएट करती हैं कोई सामान परचेज करने के लिए, ठीक है। ये तो मैं जनरल बात कर दी है, बट यहाँ पे हम बिजनेस पर्सपेक्टिव में इस चीज़ को पढ़ेंगे कि बिजनेस पर्सपेक्टिव के अंदर नेगोशिएशन किस तरह से करी जाती है, उस नेगोशिएशन के लिए कुछ स्किल्स भी आपके अंदर चाहिए, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल एक बिजनेस को दूसरे बिजनेस के साथ डील करना है, अब ज़रूरी तो नहीं है कि इनिशियल टाइम इनिशियल स्टेज में वो दोनों एक दूसरे से एग्री हों, एक अपना ओवरव्यू रखेगा, एक अपना ओवरव्यू रखेगा, एक अपनी डील रखेगा, दूसरा बंदा अपनी डील रखेगा, तो इस तरीके से नेगोशिएशन चलेगा। तो ये नेगोशिएशन भी ये स्पोकन इंग्लिश वाले सेक्शन में आ जाएगा। बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंस में अगेन मैं रिपीट करता हूँ जो मैंने अभी पहले कहा है, ईमेल मार्केटिंग हो गया, मार्केटिंग नहीं सॉरी, ईमेल के थ्रू कॉन्टैक्ट करना किसी को, वो सब चीज़ें होती हैं। एक अच्छा ईमेल लिखने के लिए क्या क्या एटिकेट्स होनी चाहिए, वो सब चीज़ें इसमें होती हैं। तो ये तो आपको मैंने ओवरव्यू दे दिया। अब हम पहले इसके कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं, बेसिकली Exam Pattern डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद और डिटेल में हम जाएंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में। और ये जो मैं Exam Pattern डिस्कस करने वाला हूँ, जितने भी क्वेश्चंस इसमें डिस्कस होंगे उसको आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कैटेगरी में जरूर से रखिएगा। बेसिकली अब हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला पार्ट और एग्जामिनेशन पैटर्न वाला पार्ट दोनों शुरू हो गए हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो दोस्तों, ये आपका बाइलिंगुअल पेपर है। आपको हैरानी होगी ये सोचकर समझकर, जी हाँ ये पेपर बाइलिंगुअल ही है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही इसका क्वेश्चन पेपर आया हुआ है। दूसरी बात दोस्तों ये है, ये पेपर आप देख रहे हो तीस मार्क्स वाला है, लेकिन एसओएल के अंदर ये पेपर शायद तीस मार्क्स का ना आए, थोड़ा सा चालीस पचास मार्क्स का पेपर आ सकता है एसओएल के अंदर। इस चीज़ को भी माइंड में फिट कर लीजिए आप लोग। ये रेगुलर का पेपर मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि as of today's date SOL के स्टूडेंट का ये पेपर आज तक हुआ नहीं है, फर्स्ट टाइम ये दो हज़ार तेईस में और सेमेस्टर थ्री में इंट्रोड्यूस किया गया है। तो इन फ्यूचर आप देख सकते हो, अगर एसओएल का पेपर आ जाएगा इन फ्यूचर उसके ऊपर वीडियो बना दी जाएगी, लेकिन सिलेबस सेम है, पैटर्न सेम है, कोई कुछ क्वेश्चन ऐड हो सकते हैं, कोई मेजर चेंजेस उसमें पैटर्न में नहीं होगा, ठीक है। तो ये बात तो खत्म हो गई। तो फिलहाल हम नंबर कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा उसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि भाई बिजनेस कम्युनिकेशन का मतलब और प्रोसेस समझा दो। प्रोसेस तो यार सब कुछ सेम होता है, सेंडर आता है, फिर मैसेज करता है, वो फिर उसको डिकोड करता है, रिसीव करता है, इनकोड करता है, फिर फीडबैक देता है, तो वो प्रोसेस आपको लिखना है और बिजनेस कम्युनिकेशन का मीनिंग आपको समझाना है। तो ये छः मार्क्स में आपको लिखना है सब कुछ, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, दो पेजेस I think enough है, हद से हद ढाई पेजेस लिख दोगे तो वो मोर देन इनफ है। इसके बाद क्या है, Interactive technique of communication, communication की इंटरेक्टिव टेक्निक कौन कौन सी होती है वो आपको बताना है इसमें। ये भी छह मार्क्स का इंटरनल चॉइस है इसमें। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या है, effective writing follows clear guidelines, discuss. इसमें आप क्या कर सकते हो, यूनिट टू में से क्वेश्चन आया हुआ है ये। यूनिट टू में बेसिकली यही चीज़ बताई जा रही है कि इफेक्टिव राइटिंग के लिए, राइटिंग की यहाँ बात हो रही है, कम्युनिकेट कर रहे हो आप लिखकर, तो उसके लिए क्लियर गाइडलाइंस की जरूरत है, उसके बारे में डिस्कस करो। तो उसमें आप यही चीज़ बताओगे कि भाई सेंटेंस बनाना आना चाहिए, पैराग्राफ लिखना आना चाहिए और सेंटेंस बनाने के लिए बेसिक ग्रामेटिकल स्किल्स आपके पास होनी चाहिए। उस यूनिट में आप जाकर पढ़ोगे तो अलग अलग डिटेल में चीज़ें गिवन है कि नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, वर्ब कैसे बनाते हैं, वो कैसे सेंटेंस लिखते हैं, वो सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो उसका एक थोड़ा सा ओवरव्यू जस्ट आपको इसमें देना है। पैराग्राफ बनाना आना चाहिए, पैराग्राफ जो आप बना रहे हो उसका सेंस बनना चाहिए। पैराग्राफ राइटिंग में क्या होता है जी, मल्टीपल पैराग्राफ में हम किसी भी किसी भी लेटर को डिवाइड कर देते हैं, तो मल्टीपल पैराग्राफ में जब हम किसी चीज़ को डिवाइड कर रहे हैं तो उसकी भी एक स्किल होती है कि एक बात अगर खत्म हो रही है तो उस पैराग्राफ को खत्म कर दो, फिर नेक्स्ट पैराग्राफ आप शुरू कर रहे हो तो नेक्स्ट बात को कंटिन्यू करो। नेक्स्ट बात का मेरा मतलब ये है टॉपिक से हटना नहीं है, उसी टॉपिक के अंदर जो दूसरी नई बात शुरू हो रही है उसको कंटिन्यू करो। कई बार क्या होता है कि नेक्स्ट पैराग्राफ स्टूडेंट शुरू कर देते हैं और उस नेक्स्ट पैराग्राफ का जो लिंक होता है वो फर्स्ट वाले पैराग्राफ से ही होता है, तो ये गलती नहीं करनी, यानी कि पैराग्राफ अगर आप चेंज कर रहे हो तो उसकी भी कुछ स्किल्स इसमें चाहिए होती हैं, आ सकता है। और इसमें इंडिविजुअल क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है, ये तो ओवरव्यू पूछ लिया, इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि सेंटेंस लिखने के क्या गाइड हो सकते हैं या पैराग्राफ लिखने की क्या गाइडलाइंस हो सकती हैं। इंटरनल चॉइस में क्वेश्चन आया हुआ है बिब्लियोग्राफी रिसर्च टूल के ऊपर, एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है कि बिब्लियोग्राफी रिसर्च टूल क्या होता है, ठीक है, ये भी आपका यूनिट टू का ही पार्ट है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अच्छा हिंदी में पढ़ते हो चलिए आप लोग, ठीक है, हिंदी में स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, पहले वाले क्वेश्चन का भी दूसरे वाले का भी, I hope आपने ले लिया होगा। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, you have been working as the H R manager with company का नाम लिखा हुआ है, you have witness declining morale among the employees, write a report analysing the cause of the decline and suggest suitable remedies. Report writing आई है बेसिकली, और इस रिपोर्ट राइटिंग में आपको बताना है कि जो एम्प्लॉय है उसका मोरल डाउन हो रहा है, तो उसके ऊपर आपको एनालिसिस करना है क्यों हो रहा है और सजेशन अपने देने की क्या सजेशन इसके हो सकते हैं, ठीक है। आप रिपोर्ट राइटिंग वाली यूनिट में से क्वेश्चन आया है एक अच्छी रिपोर्ट के लिए या क्या फॉर्मेट होता है एग्जैक्टली, वो सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी। तो ये रिपोर्ट राइटिंग का क्वेश्चन तो आना ही आना ही, तो हंड्रेड परसेंट श्योर श्योर वाली बात है। इसके बाद क्या है भाई, at a meeting of the board of director of a company it was decided that five lakh preference share would be issued at a face value of rupees hundred per share. Define imaginary minutes of the meeting. आपको मिनट्स प्रिपेयर करने हैं मीटिंग के, ये बता दिया उन लोगों ने कि इतने शेयर इशू होंगे इस फेस वैल्यू पर, आपको मिनट्स प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल टाइप क्वेश्चन है बेसिकली, छह मार्क्स का जरूर है बट इसमें उतना लिखना नहीं होगा, बट बस इसका फॉर्मेट पता होना चाहिए आपको कि फॉर्मेट किस तरह का होता है, ठीक है। As per the meeting dated this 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 ये डिसीजन लिया गया, that's it, ये आपको लिखना है। इसके बाद क्या है जी, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, हिंदी में आप स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, आपको नोटिस बनाना है और उस नोटिस के अंदर बताना है कि announcing the shift of a popular fashion clothing company showroom from its current location to a new and bigger premises in the city.
That's it. Notice बनाना है आपको, ड्राफ्ट करना है, that's it. कि भाई यहाँ पे हमारा शोरूम था, अब ये शिफ्ट हो गया है नए एड्रेस पर, कोई भी अपनी मर्जी से एड्रेस दे दीजिएगा, वो नोटिस आपको इसमें बनाना है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, सिक्स का कैसे आ गया, एक सेकंड, ये फोर्थ का इंटरनल चॉइस में हमारे पास क्वेश्चन ये आएगा, what are the etiquettes to be followed while using electronic mail in business correspondence. Email के थ्रू आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो उसमें क्या एटिकेट्स आपके पास होनी चाहिए, सब्जेक्ट सही लिखा होना चाहिए, जो मैटर होता है ईमेल का वो सही लिखा होना चाहिए, और भी चीज़ें होती हैं वो आप यूनिट में जाके पढ़ोगे तो समझोगे, ठीक है। ये देखो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें न्यूमेरिकल, इसमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आ रहे हैं, थ्योरी बेस्ड भी आ रहे हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसके बाद लास्ट वाला क्वेश्चन है, आपको नेगोशिएशन, बिजनेस कम्युनिकेशन में नेगोशिएशन का क्या प्रोसेस होता है वो समझाना है, और ड्राफ्ट आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, देखिए प्रेजेंटेशन आ गया, कंसीडरिंग ऑफ थ्री फोर स्लाइड, तीन चार स्लाइड की प्रेजेंटेशन आपको बनानी है। टॉपिक है आपका barriers to communication, that's it. Conveying in brief the information about its meaning, types and a few ways to effectively overcome them, that's it, ठीक है। थोड़ा सा फॉर्मेट में आप बना दीजिएगा, इसको कुछ नहीं करना है इसमें, ये हमारा खत्म हो गया। इसके बाद मैं आप लोगों को एक और चीज़ दिखा देता हूँ, एक और क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ बिजनेस कम्युनिकेशन का ही, ठीक है। अच्छा, इसमें हम क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है जी, effective communication is the lifeline of any business. In light of this statement discuss in brief the seven C's of communication. सात सीज जो होते हैं कम्युनिकेशन के वो आपको जस्ट एक्सप्लेन करना है, छह मार्क्स का ये, तो मेक श्योर कि एक आप एक्सप्लेन करोगे दो तीन लाइन में वो बहुत इनफ है। इसके बाद क्या है आपका इंटरनल चॉइस में बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है, that's it. थोड़ा सा समझा देना बैरियर्स क्या होता है, कुछ साइकोलॉजिकल या फिजिकल बैरियर, वो सब चीज़ें थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना, that's it. छह मार्क्स का ये, ये हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में क्या है जी, define the term with reference, define the following term with reference to writing a research paper, bibliography and abstract. Bibliography और एब्स्ट्रैक्ट को आपको डिफाइन करना है, ये क्या होता है रिसर्च पेपर के संदर्भ में, ठीक है। अगेन ये इफेक्टिव राइटिंग वाली यूनिट में से क्वेश्चन आया है। या फिर what do you understand by the term citation methods and interpretation of data, give one suitable example for each. Again ये इफेक्टिव राइटिंग वाली यूनिट में से है, थोड़ा सा प्रैक्टिकल बेस भी आप कह सकते हो, लेकिन थ्योरी भी आपको इसमें लिखना पड़ेगा। प्रैक्टिकल इन द सेंस कि इसके थोड़ा सा एग्जाम्पल भी आपको देने होंगे। सिचुएशन मेथड आपको एक्सप्लेन करना है क्या होता है, ये सेकंड क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हमारे पास है what are the principles of writing a business report, जो मैंने शुरू में आपसे बात की थी कि भाई रिपोर्ट तो प्रैक्टिकल तो लिखने को आएगी ही, बनाने को आएगी, बट इसके थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन भी बन सकते हैं। और थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन में बेसिकली यही बन सकता है एक तो कि टाइप ऑफ रिपोर्ट क्या होती है, और यह तो ये क्वेश्चन जो अभी आपके सामने है कि प्रिंसिपल क्या है अच्छी रिपोर्ट लिखने के। इसके बाद क्या है, draft an annual report of a company on the issue of a bonus share, profit margin and annual account, ठीक है। ये रिपोर्ट तो आपको आएगी ही लिखने को। इसके बाद क्या है, Time of India notify a vacancy for the post of manager in National Bank on 28 Feb. Draft a curriculum vitae resume for said position specifying your personal detail, educational qualification and work experience. Resume basically आपको प्रिपेयर करना है इस चीज़ के अंदर, तो ये एक बार आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद आपका है अगला, उसमें है इंटरनल चॉइस में, you have been working as a manager of Apple iPhone Write a letter on behalf of the manager in reply to a quotation called for Apple iPhone by a central university located in India, in Delhi. Delhi के अंदर यूनिवर्सिटी है कोई सी, उन्होंने पूछा होगा, कोटेशन पूछे होंगे आईफोन के, तो उसके बारे में आपको रिप्लाई करके उन्हें लेटर लिखना है। तो ऑब्वियसली बात है फॉर्मल लेटर है ये और कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद क्या है, differentiate between oral and written presentation, giving suitable example, ठीक है। ये oral and written presentation last वाली यूनिट में से आ गया। पिछली बार हमने देखा था प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन आया था कि प्रेजेंटेशन बनाओ, इसमें हमने देखा थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आ गया, भाई डिफाइन करो ओरल और रिटन प्रेजेंटेशन को। और इसके इंटरनल चॉइस में अगेन प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप देख ही रहे हो। प्रेजेंटेशन लिखना है आपको, नया प्रोडक्ट आप लॉन्च कर रहे हो इंडियन मार्केट में, तीन चार स्लाइड में उसकी प्रेजेंटेशन आपको बनानी है। तो ये कुछ PYQs थे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। इसके बाद थोड़ा सा और हम एक्सटेंड करते हैं वीडियो को। चलूँ दोस्तों, जो रेगुलर के भी स्टूडेंट हैं या एस के तो हैं ही, उनके लिए तो है ही यूजफुल, और NCWEB के लिए भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दूंगा, उस लिंक से स्टडी मटेरियल आप डाउनलोड कर लेना। जो वीडियो की शुरुआत जिस हमने पेज से करी थी स्टडी मटेरियल से, वो स्टडी मटेरियल सभी के लिए यूजफुल है, काफ़ी अच्छा मटेरियल है, आप उसको पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, एग्जाम्पल्स के साथ उसमें चीज़ें लिखी हुई हैं। अब थोड़ा सा चीज़ों को समझ लीजिए। एक तो ये Business Communication, इसके मीनिंग, प्रोसेस और सेवन सीज याद कर लेना। टाइप ऑफ कम्युनिकेशन में वर्बल और नॉन वर्बल याद कर लेना दोस्तों। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप होपफुली आप समझ रहे हो क्या कहने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, उन चीज़ों को पढ़ लेना, ओवरव्यू उनका आपके पास पता होना चाहिए आपको वो, क्योंकि एस का पेपर थोड़ा नंबर ज़्यादा हो सकते हैं उसके, तो हो सकता है थोड़ा क्वेश्चन की थोड़ा क्वेश्चन की वेटेज ज़्यादा हो, क्वेश्चन ज़्यादा नंबर ऑफ आ जाए। कि अभी तक तो मैंने पेपर डिस्कस करे हैं, पाँच छः क्वेश्चन आए हुए हैं, उसमें हो सकता है सात आठ क्वेश्चन आ जाए आपसे, ठीक है, चालीस पचास नंबर का पेपर आ जाए, इसलिए ये बात मैं बोल रहा हूँ आपसे। बाकी फर्स्ट यूनिट में नॉइस एंड बैरियर्स हो गया, ये कवर हो गया आपका फर्स्ट यूनिट, ठीक है, और इससे ज़्यादा नहीं आएगा इसमें से। अब क्या है जी, write communication meaning, written communication, sorry I am really sorry, written communication जो होता है, लिखने वाली बातचीत, इसका मतलब क्या होता है, उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताइए। एडवांटेजेस में आप लिख सकते हो कि ये जो रिटन कम्युनिकेशन होता है इसमें एग्जैक्ट जानकारी जाएगी, कोई बैरियर्स होने के इसमें चांसेस कम हो जाते हैं। डिसएडवांटेज में आप लिख सकते हो कि फीडबैक उतना जल्दी नहीं मिल पाएगा, इसमें टाइम लगता है, फीडबैक टाइमली प्रोसेस है, ठीक है, और हर किसी का काम नहीं है रिटन कम्युनिकेशन, इसमें सोशलाइजेशन थोड़ा सा कम हो जाता है, इंटरेक्शन लोगों का एक दूसरे से, तो बहुत सी चीज़ें हैं, आप स्टडी मटेरियल में जाकर पढ़ सकते हो, इसका ईजिली आंसर लिख सकते हो। इसके बाद क्या है भाई, गाइडलाइंस फॉर क्लियर राइटिंग। इसमें देखो सेंटेंस स्ट्रक्चर, इसका सेपरेट क्वेश्चन बन सकता है, सेंटेंस स्ट्रक्चर की क्या नॉर्म्स होती हैं, क्या टर्म्स होती हैं। कॉमन मिस्टेक्स, सेंटेंस स्ट्रक्चर में क्या कॉमन गलतियां लोग करते हैं वो आप एक्सप्लेन करोगे। Paragraph construction, again paragraph construction की गाइडलाइंस और उसमें लोग क्या कॉमन गलतियां करते हैं वो आप बताओगे। और इसके अलावा मीनिंग ऑफ रेफरेंसेस क्या होता है, सिटेशन क्या होता है, और रिसर्च में इनका पर्पस क्या है, एग्जाम्पल के साथ आपको बताना होगा। बिब्लियोग्राफी जो कि एक रिसर्च टूल है वो आपको सुटेबल एग्जाम्पल के साथ बताना होगा। इसके बाद रिपोर्ट तो मैंने आपको बता दिया, रिपोर्ट राइटिंग वो तो आपकी आएगी ही आएगी, तो इस चीज़ को देख लीजिएगा। टाइप ऑफ रिपोर्ट क्या होता है और एक अच्छी रिपोर्ट लिखने की क्या क्या प्रिंसिपल हो सकते हैं, वो सब चीज़ें इसमें हैं।
इसके अलावा दोस्तों जो आपकी यूनिट फोर है, ठीक है, यूनिट थ्री के सारे क्वेश्चन मैं डिस्कस कर चुका हूँ, उसके अलावा उनमें कुछ भी नहीं है। इसके बाद जो आपकी यूनिट फोर है, हाँ जी यूनिट फोर है, इसमें तो एक बिजनेस लेटर आपने देखा, बिजनेस लेटर इसमें पूछा जा रहा है, ठीक है, मैनेजर एप्पल आईफोन के मैनेजर ने रिप्लाई करा एज अ लेटर के रूप में कोटेशन का, तो बिजनेस लेटर इस यूनिट में से आ, आ सकता है। और एक ये है कि ईमेल के थ्रू जब आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो इसके क्या नॉर्म्स हो सकते हैं, इसके क्या प्रिंसिपल हो सकते हैं कि ईमेल के थ्रू अगर आप किसी को कम्युनिकेट कर रहे हो, उसकी टेक्नोलॉजीज होती हैं अलग अलग, तो वो सब चीज़ें इसमें आप लोग देख सकते हो। और एक चीज़ और याद रखिएगा दोस्तों, ये जो सब्जेक्ट है ना, इस सब्जेक्ट में थ्योरी कहाँ से आ जाए कुछ नहीं कह सकते जी। जैसे फॉर एग्जांपल बिजनेस लेटर की ही अभी मैं बात कर रहा था, अब बिजनेस लेटर लिखने का फॉर्मेट तो आपको मालूम होना चाहिए। अब उसके साथ साथ ये पूछे जा सकते हैं कि इंपॉर्टेंस क्या है बिजनेस लेटर की, ये पूछ लिया जा सकता है आपसे पेपर में, कुछ भरोसा नहीं है। तो इसको प्लीज़ थोड़ा सा ओवरव्यू आपके पास होना चाहिए इसका। सिर्फ ये नहीं कि हाँ जी मुझे तो लिखना आता है लेटर, मुझे मालूम है कि शुरुआत कहाँ से करते हैं लेटर की, सब्जेक्ट में क्या लिखते हैं, सैल्यूटेशन में क्या लिखते हैं, लास्ट खत्म होने के बाद क्या लिखते हैं, मुझे मालूम है, रिपोर्ट का भी मालूम है मुझे, बिजनेस लेटर का भी मालूम है मुझे, मुझे ये भी पता है प्रेजेंटेशन कैसे बनाई जाती है, उसको अगर क्वेश्चन पूछे जाए तो कैसे उसको प्रेजेंट करूँ आंसर को, मुझे सब मालूम है। लेकिन थ्योरी बेस भी आपको उसको करना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, शुरू की जो तीन यूनिट है उनकी थ्योरी तो ज़रूर से ज़रूर से कर लीजिएगा। चाहे इस यूनिट फोर में थोड़ा सा थ्योरी कम आ सकती है, लेकिन वही है, कुछ कह नहीं सकते। मैंने क्वेश्चन पेपर में आपको दिखाया कि ईमेल लिखने के क्या एटिकेट्स हैं, क्वेश्चन आया हुआ है इसके ऊपर। तो मैं ये बिल्कुल इसके पक्ष में नहीं हूँ कि सिर्फ आप प्रैक्टिकल टाइप क्वेश्चन करके जाओ, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन जरूर से इस इस सब्जेक्ट के अंदर करके जाइएगा। जैसे different types of business letter आपसे पूछ लिया जाए, इनफॉर्मल लेटर, पर्सनल लेटर क्या होते हैं, फ्रेंड्स को लिख रहे हो, फैमिली को लिख रहे हो, पापा मम्मी को लिख रहे हो, ठीक है, सेल्स लेटर हो गया यहाँ पे, लेटर ऑफ फॉर स्पेशल पर्पज हो गया। तो ये बहुत सी चीज़ें होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। How to write a letter, इसका फॉर्मेट उन्होंने डिफाइन करना शुरू कर दिया, तो ये फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए। इस तरीके से सारी चीज़ें इसमें चलेंगी। इसके अलावा ये job application form for letter जो होता है, जिसमें रिज्यूमे वाला क्वेश्चन आया हुआ था कि वैकेंसी निकली आपको रिज्यूमे के ऊपर बनाना है, तो भाई रिज्यूमे आपको बनाना आना चाहिए, ठीक है, उसका भी फॉर्मेट पता होना चाहिए। हालाँकि रिज्यूमे की मैं ये नहीं बोलूँगा थ्योरी वगैरह आप पता होना चाहिए आपको, बस ये है कि जॉब एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह और रिज्यूमे कैसे लिखते हैं वो आपको थोड़ा आइडिया उसका होना चाहिए। इसके अलावा एक और यहाँ पर टॉपिक आ गया इसके बाद, ये आपका नॉन इंटरेक्टिव बिजनेस कॉरस्पॉन्डेंस। इसका मतलब क्या है जी? इसका मतलब दोस्तों ये है कि एक बिजनेस के अंदर बिना किसी को, बिना किसी से इंटरेक्ट किए अपनी बात पहुंचाना। इसमें नोटिस और सर्कुलर मेनली आ गए, और आपको देखा होगा ड्राफ्ट और नोटिस जो क्वेश्चन मैंने अभी डिस्कस किया था कि आपका शोरूम शिफ्ट हो रहा है तो उसके ऊपर नोटिस नोटिस ड्राफ्ट कर दो, तो वो उस तरह की चीज़ें हैं इसमें जी, ठीक है। तो कोई चीज़ छोड़ी नहीं है जी। क्वेश्चन पेपर देखा, तीस मार्क्स का क्वेश्चन था, वो तीस मार्क्स का पेपर दिखाया था मैंने आपको, और आप देख लो कुछ चीज़ ऐसी छूट नहीं रही है इसमें। इसलिए कहा जा रहा है कि हर एक चीज़ थोरोली इसमें पढ़ के जानी है, अपने आप में चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आपके सामने ही है पेपर, मैंने डिस्कस कराई है आपके सामने, कोई झूठ तो मैं बोल नहीं रहा हूँ। ये देखिए नोटिस आई है, सर्कुलर एंड नोटिस, दोनों में से कोई एक आ सकता है जी। नोटिस का फॉर्मेट पता होना चाहिए, सर्कुलर का फॉर्मेट पता होना चाहिए, सिंपल सी बात है। ये देखो, an example form, an example of the format of a circular is given below. ये सर्कुलर है आपके पास, एड्रेस वगैरह, फोन नंबर दे दिया, सर्कुलर नंबर दे दिया, सब्जेक्ट बता दिया, और मैसेज क्या है एक्चुअल में वो बता दिया, और अपनी जो भी जो भी बंदा लिख रहा है उसकी जो पोस्ट है वो यहाँ पर लिख दी, that's it. Notice given below, notice का फॉर्मेट गिवन है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें इसमें चलेंगी।
करस्पॉन्डेंस में तो ईमेल का तो मैंने आपको बता ही दिया, ईमेल लिखने के एटिकेट्स आपको पता होने चाहिए, तो वो तो आप ज़रूर से पढ़कर जाइएगा। ईमेल के थ्रू अगर आपको कम्युनिकेट करना है तो उसका क्या सारा प्रोसेस वगैरह रहता है। गेट्स होते हैं उसमें आप कुछ ये पॉइंट्स भी ऐड ऑन कर सकते हो, जैसे ये कुछ एब्रीवेशन यूज़ करी जाती है मेनली ईमेल के अंदर। लोल क्या होता है, लाफिंग आउट लाउड, ये पी एल एस का मतलब प्लीज़ होता है, तो ये एब्रीवेशन जो होती है इसका भी आप देख सकते हो, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और याद रखिएगा, ईमेल के अंदर एटिकेट्स अगर आपसे पूछ ली जाए, अगर आप ये सब चीज़ें डिफाइन करो एब्रीवेशन वाला पॉइंट, तो एब्रीवेशन भी हर कोई एब्रीवेशन आप यूज़ नहीं कर सकते, कोई भी अपनी मनगढ़ंत एब्रीवेशन आपने यूज़ कर ली। कुछ फॉर्मल तरीके होते हैं एब्रीवेशन यूज़ करने के, वो आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ईमेल में ये एब्रीवेशन यूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में नहीं आ रहा है, आप यूज़ कर सकते हो एक सर्टन टाइम पर, लेकिन हर बार का ऐसा नहीं है कि इसको यूज़ करना ही है। अगर आप थॉरली रीड आउट लिख सकते हो अपना ईमेल, तो वो सब चीज़ें आप इसमें एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। और फिर लास्ट वाली यूनिट आपकी आ जाती है ओरल प्रेजेंटेशन। अब इसमें ओरल कम्युनिकेशन क्या होता है और टाइप्स क्या होते हैं इसकी, ये तो पता होना चाहिए आपको। और लिखते कैसे हैं basically oral communication, presentation, sorry presentation बनाते कैसे हैं वो आपको पता होना चाहिए। और इसमें एक बात और देखिए, मीटिंग्स के मिनट्स कैसे प्रिपेयर करते हैं और ये नेगोशिएशन, ये क्वेश्चन आए हुए हैं इसमें। इंटरव्यू भी आपसे आ सकता है, इंटरव्यू राइटिंग आता है, कुछ भरोसा नहीं है, क्योंकि मैंने कहा एस का पेपर थोड़ा ज़्यादा नंबर का आएगा तो हो सकता है इंटरव्यू राइटिंग ऐड कर दे। नेगोशिएशन का देख ले, देख लीजिए प्रोसेस के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है। मीटिंग्स में तो मिनट्स प्रिपेयर करते हैं उससे क्वेश्चन आया हुआ है इस यूनिट में से। तो ये सब चीज़ें हैं दोस्तों इसमें से जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बिजनेस कम्युनिकेशन के। Thank you.